लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बिहार में एनडीए ने सीटों का बंटवारा कर लिया है। लोजपा के दोनों खेमों के बीच सीट शेयरिंग को लेकर किए जा रहे दावे और गरमाए विवाद में भाजपा आला कमान ने चिराग पासवान के साथ चुनाव में आगे बढ़ने का फैसला लिया और हाजीपुर, समस्तीपुर समेत पांच सीटें उनकी पार्टी लोजपा रामविलास को दी। पशुपति पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी को एक भी सीट नहीं मिली तो पशुपति कुमार पारस ने केंद्रीय कैबिनेट से अपना इस्तीफा दे दिया। एनडीए में अलग थलग पड़ने के बाद अब पशुपति कुमार पारस ने PM मोदी से अपने सारे रिश्ते तोड़ लिए हैं, क्योंकि उन्होंने अपने सोशल मीडिया आईडी में अपने बायो से मोदी का परिवार भी हटा लिया है। आपको बता दें कि पशुपति कुमार पारस ने भाजपा से नाराजगी के बीच अपनी इस गतिविधि से पशुपति कुमार पारस ने एक संदेश दिया है कि वो अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुहिम का हिस्सा नहीं है। बताते चले कि चुनावी माहौल में रैलियों का दौर खूब चल रहा है और राजधानी पटना के गांधी मैदान में बीते दिनों महागठबंधन की एक बड़ी रैली बुलाई गई थी, जिसमें राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद ने यह कहा था कि मोदी का कोई परिवार नहीं है। उनके इसी बयानबाजी के बाद एनडीए के तमाम मंत्रियों और दिग्गज नेताओं ने खुद को मोदी का परिवार बताते हुए सोशल मीडिया हैंडल पर अपना बायो चेंज किया था और नाम के साथ मोदी का परिवार जोड़ा था। पशुपति कुमार पारस ने भी अपने नाम के आगे मोदी का परिवार लगाया था, लेकिन अब एनडीए में बात नहीं बनी तो उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना बायो भी बदल दिया है और कवर फोटो को भी बदल दिया है। PM मोदी की तस्वीर के साथ केंद्र सरकार के इवेंट की तस्वीर पहले पशुपति पारस की आईडी के कवर फोटो में थी, अब उसे बदलकर उन्होंने अपनी तस्वीर लगा दी है जो जनता के बीच की है। गौरतलब है कि लोजपा में बिखराव रामविलास पासवान के निधन के बाद ही हो गया था। पार्टी दो खेमों में बट गई थी। परिवार का कलह समाप्त नहीं हुआ, लेकिन दोनों पार्टी एनडीए का हिस्सा बनी। वहीं अब लोकसभा चुनाव 2024 के लिए चिराग और पारस की ओर से कई सीटों पर दावेदारी एनडीए के लिए चिंता का कारण बन चुकी थी। हाजीपुर से पशुपति कुमार पारस सांसद हैं, लेकिन चिराग ने इस सीट पर ताल ठोक दिया। भाजपा ने दोनों नेताओं को मनाने की भरसक कोशिश की, लेकिन जब बीच का रास्ता नहीं निकला तो चिराग पासवान के साथ ही भाजपा चली गई और पशुपति पारस को अकेला छोड़ दिया। एनडीए से किनारे होने के बाद पशुपति कुमार पारस इन दिनों लगातार अपनी पार्टी के नेताओं के साथ बैठक कर रहे हैं। महागठबंधन में शामिल होने के कयास भी सियासी गलियारे में लगाए जा रहे हैं, लेकिन राजद की ओर से कोई ठोस बात इस ओर अभी तक सामने नहीं आई है। पशुपति पारस ने ऐलान किया है कि वो हाजीपुर से हर हाल में चुनाव लड़ेंगे, यानी अपने भतीजे के सामने वो चुनौती पेश करेंगे। लेकिन सवाल सबसे बड़ा यह है कि क्या उन वो अकेले ही चुनावी मैदान में उतरेंगे या फिर किसी गठबंधन की सवारी भी करते दिखाई देंगे।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।